हलो फ्रेंड्स नमस्कार मैं हूँ शुबेंदु सरकार और आपको एक बात बताने वाला हूँ आज इस वीडियो में आपने जरूर मौनजुलिका वाला पिक्चर देखा होगा उस पिक्चर में मौनजुलिका घुम्गुरु पहनती है और वो पैरों में पहनती है लेकिन आपको बताना है कि यह पैटन आपको कैसा लगा और अगर अच्छा लगे तो इसको सीखिए यह बहुत जगे काम में आता है यह बहुत यूसफुल भी है इसको सीखिए और जिस तरीके से मैं बजा रहा हूँ उस तरीके से बजाने की कोशिश कीजिए या फिर इससे भी अ गुंगरू बजा रहा हूँ यह इससे पहले भी बहुत पहले से यह चले आ रहा है यह कुछ नया नहीं है लेकिन मेरे लिए नया है इसलिए मैं उसको करतब बोल रहा हूँ कि मैं कुछ नया करतब करने वाला हूँ तो आई यह शुरू करते हैं तो पहले मुझे थे उनका मैंने सुना गुंगुरू कैसे बजाया और गुंगुरू बांध के वो कैसे कवाली style में बहुत सारी चीजे बजा रहे हैं तो उसमें से मैंने एक दू चीजे सीखी है और मैं आपको वो बताऊंगा वो सिखाऊंगा आप बहुत अच्छे से सीख सकते हैं और यह इतना easy है मुझे नहीं पता था यह बहुत easy है आपको खाली बस tact समझना है कुछ चीजे जो हम तबले में बजाते हैं वो चीजे आपको घुरू से produce करना होता है तो मैंने एक ठेका आपको पहले बताया था थपकी वाला ठेका अब जो इस ठेके में धिक है और तिक है यहाँ पे clap का timing है जैसे कि अगर हम कुछ गाएंगे कुछ बजाएंगे तो हरे क्रीशना हरे क्रीशना यह जो क्लैप के timing है इस टाइमिंग पर गुंगरू बजेगा अब गुंगरू कैसे बजेगा तो बोल ही है और धा के जगह हम धह के साथ गुंगरू को लेंगे और देखिये यह जो इस पैटन को बजा जाता है या फिर यह कह सकते है कि यह कवाली पैटन ही है और अधिकतर जो मॉंडन लोग है वो कवाली गाते वक्त इन्हीं सब पैटनों में होता है चीजे इन्हीं सब पैटनों में वो गाते बजाते हैं तो इसमें कई सारे बहुत सारे पैटन है मैं उसमे इसको समझते हैं इसको सीखते हैं तो आई देखते हैं तो यह जो एक स्टाइल था इसका जो में पैटन है वह कुछ इस तरीके से हैं यह जो पैटन है देखिए आपने सुनके ही आपने समझ लिये होगा कि अधिकतर कववाली में बजने वाला पैटन है तो यह पैटन जो है वह किस तरीके से बज़ रहा है इसके बोल क्या क्या है अब देखिए इसको कैसे बजाएंगे जहाँ पे हम यह बजाते है यह जो खबकी वालता है इधर शिफ्ट हो गया गुंगरू के साथ कैसे यह को स्लेट करके म्यूट करना है और यहाँ पे गुंगरू का स्टोक है यहाँ पे इस तरीके से और यह कलाईस है अगर आप कलाईसे नहीं देंगे तो बार-बार आपको हाथ ऐसे ऐसे करना पड़ेगा यह नहीं करना है ऐसे ऐसे नहीं करना है कैसे और अगर कलाईसे नहीं बजाएंगे तो ऐसे करना पड़ेगा इस तरीके से काम नहीं चलेगा उसमें क्या है कि कलाई बस आपको कलाई को twist करना है. यहां से इस तरीके से यह मैं आपको बजाए था ना कलाई में loose होनी ची यह वैसे ही कलाई का loose यहां पर भी काम कर रहा है तो इस तरीके से prata को slide near करना है दगी को इस तरीके से रक ले अपने पेट के इसको थोड़ा सा दबाके रखे मेर पेटी नहीं तो यह इसलिए इसको थोड़ा सा प्लब दबाके रखे और चाटी जो है छोटा उसको इस तरीके से सामने बिलकुल इस तरीके से अब दीखिए कैसे बजाना है यह धी तो धी था ता या फिर धीक धा ता इस तरीके से भी बोल सकते हैं क्या थीक धा ता अब दीखें तरीके से बोड़ा हाथ को ना चाना है ठी क, धा reverse में है, अफिर ता, ठी क, क यहां पे आ रहा है, और फिर गेती धाता भी वर्क सकते हैं, गेती धा, धा reverse में यहां पे गे के साथ आ रहा है, यहां पे का भी है तो इसको कोटा मिलागे ता बोल रहें के साव ज्यादा है तो यह वोगए यह देखिए फिर से ने लिए लेजे ती था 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 त यह देखें और यह जो इस्टोक आ रहा है फिर उसके बाद गुंगुरु वाला इस्टोक आ रहा है यहाँ पर सिर्फ गुंगुरु वाला इस्टोक है और कुछ नहीं है यहाँ पर गेमी बज़ रहा है यहाँ पर क्या बज़ रहा है इसको क्या गेती धाता केती ताता या फिर गेती धा दि क। इस तरीक से इसमें बज़ रहा है घुम में यह twist outright कर और क के साथ इधर ऐसे बज़ रहा है दो थी कर इधर जे के साथ गे ऐसे बज़ रहा है यह वाला धा दिखिये कितना प्रेशर ली धा है यह प्रेशर से पढ़ रहा है और यह सेक्ट लास्ट वाला धा है अधिकतर जो बोल होते हैं, अधिकतर जो composition होते हैं कुछ इस तरीक से सेक्ट लास्ट वाला धा उसका प्रेशर से पढ़ता ही है तो यह ध्यान में रखें तो पहले वाला गया हमेशा फोर सुली बढ़ेगा यह कवाली स्टैल का थोड़ा सा रूल है किस तरीके से देखिए और जो मैंने उधान बताया था वो गुछ इस तरीके से था ता टी ता ख उला है यह आपे प्रेशर है यह द्यान में रखीएगा प्रेशर है यह द्यान में रखीएगा इस तरीके से यह बज रहा है तो देखे तो आप भी इस तरीके से इसको बजा सकते हैं वीडियो कैसा लगा है जरूर बता है आज का वीडियो यहीं तक बहुत बहुत धन्यवाद झाल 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 झा